आईए दोस्तो आज हम आपको नेट की कुर्ती बनाना बताएंगे ये बटन हमने बना रखे हैं ये बटन में हमने पाइपिंग लगाईए और ये देखिए नाप है ये नाप हमने अपने हिसाफ से ले लिया है आप अपने हिसाफ से ले ले और ये नेट है सबादो मीटर और यह देखिए इस तरीके से क्योंकि यह कप्ला थोड़ा चेपकता है हाथ में इसलिए इसको अराम से ही काड़ा जाए क्योंकि नेट के अंदर यही लगाया जाता है क्योंकि इसकी सैनिंग आ जाती है अगर आप अस्तर लगाएंगे ना तो वो ग्रेस नहीं आएगी जो यह सेंटून लगाने से आती है क्योंकि वो फिर जड़ा खड़ा हो जाता है यह सेंटून जो होती है यह थोड़ी सौप्ट होती है तो यह पहनने में भी अच्छी लगती है यह देखिए इसको इस तरीके यह कमर का और यह हिप का अब यह देखिए सारे निसान में सीधे इस तरीके से सीधी फट्टी से उठा लूँगा ऐसे कर गया है यह देखिए यह देखिए अब इसमें क्या है तीरा काड़ने के लिए जो है मुझे आदा इंच एष्टा रखना है तो मैं यह साड़े तो मैं जो हमें मारजन रखना है जो हमें यह सेंटर में चाक खोलने इसलिए बागी जो आपका साइज आप अपने हिसाफ से यह साइज का निसान लगा लें मैं यह अपने हिसाफ से लगा ले रहा हूं कि यह दखिए हिप और श्टेट घहरा रखेंगे इस तरीके से यह लिए यह स्केल से हम चाक से हैप तप तक निसां लगाएंगे और यह लिए इस तरिके से यह कमः ओ और यह से फट्टी से कमः से चैस्ट का क्योंकि थोड़ी गुलाई आ जाती है na इसलिए अगर से फट्टी से लगा देंगे तोटा सही बैड जाता है यह देखे से यह इसको गुलाई कर देंगे इस तरीके से कटिक कर लिंगा यह यह यहां से टॉन कर देंगे इस अब देखे आसे करके अब इसको हाल गासा उपर ऐसे खीच लिए तोझ है फीज देट से जो ना थोड़ा सा कॉंटर छोड़ा पड़ जाता है फिर दीवार में ना तो हाथ अड़ जाता है इसलिए अगर आपके पास में खुली जगा है तो आप काड़ ले आराम से कोई ऐसी दिक्कत वाली वाल नहीं है यह देखिए इस तरीके से अगर खीच लिने तो यह आराम से देखि है यह देखिए अब यह से तरीके से में यह सम्म डेग इस तरीके से देए बिठा हूं है इसे यह अब यह देखिए ग्दियम काड़ लेंगे देखें अब एक में निसान नहीं लगा या है अगर अपनेशन लगाए काटे तो निसान लगाए Kita ले इस तरीके से अभी देखें जी नीचे से में इसको ऐसे कर बैच कर 육ंद किष्ट पयरarium कित आप ऑफ आ हुआ के अब यह कट मालेगे कि यह देखें यह सेंटर के कट जो हिप से हमें दो ढहीं च नीचे हम लगा रहा है इसको जो हम सेंटर चाग को लेंगे इस तरीके से यह अब हमने यूज लिए अब इसको रखेंगे अराम से यह देखेज इसको लंबाई हमें जितनी करनी है नीचे की साइट में क।ो हमें तुर्पाई निकननी हमें शिलाई लगानी है इसमें तो इसके लंबाई के छesाफ से इस तरी के से लिए देखे हैं अब यह देखिए इसको ऐसे खरके काड़ दो यह देखिए यह आर्मॉल अब इसको नीचे की सेट से इस तरीके से देखिए काड़ लेंगे क्योंकि यह दर हमने सैट में इस तरीके से जो कपड़ा रखा ना यह खुला वाला जो हमने अपने तरफ रखा क्योंकि इस में से सेंटर बन जाएगा अब बैक क्योंकि हमने देखिए इस तरीके से यह बैक हमने यह काड़ ली और यह फ्रेंड रहें यह देखिए हमने सारे ही इस तरीके से देखिए यह काड़ ली हैं अब यह देखिए सबसे पहले हम क्या करेंगे इसको नीचे से फोल्ड करेंगे और फोल्ड करने के बाद में ये देखिए इस तरीके से और ये दूसरा वारा पन लावी इस तरीके से ये देखिए इस तरीके से फोल्ड कर लिए अब ये देखिए उपर से हम इसको विश्छे मोट्रां को इस तरीके से रखने करकर siya लगी इसतरीके से कंदी की से रहा है कि तो पर क्टा पड़े से को एकडम ना आ आने दे और इसको इस तरीके से आपके इसको कच्च्छा कर लेकिंगית फन कि यह थोड़ी थोड़ी जो कंणी है हमारी इसमें इसको मैंने इतर भार निकाल लिया है इस तरीके से क्योंकि हमारी एकदम सही आ जाएगी तिर क्योंकि कंणी जो है कई वार ऐसा होता है ना कि जब शिलाई लगा लेते हैं उसके बाद में नजर आने लगती है बैसे तो यह े लिए नेजट है अब देखे इसको इस तरीके दिसा करके रखेंगे और यह दिल्चे करके इसको क्यूंकि यह जो नेट के पड़े और तो यह चावाय जाता है JUL जाव जाए अगा था न बहुत अजीफा शेल unfor esca 6 इना ने नेजब देख से कि त Dame यह जाए उस आउ अब यह देखिए इस तरीके से लग गया इसी तरीके से में यह सारा मार्जन काड़ दूँगा और काड़ने के बाद में इसी तरीके से यह दूसरा वाला फ्रेंड है इसको हम इस तरीके से लगा लिए और ये बैक भी हम इसी तरीके से लगाएंगे ये देखे पहले मैंने ये दोनों फ्रेंड कच्चे कर लिए हैं ये मैं आपको दिखा दूँ ये देखे इस तरीके से और यह इसका जो center है देखे हमने जो cut लगा रखा था इस तरीके से नीचे से मिलाएंगे इसको ऐसे करके क्योंकि नीचे से नीचे से ने मिलाएंगे ना तो हो सकता है कि थोड़ा सा और नीचे हो जाए और इसका जो landing है वो थोड़ा सा अगर तो सामने में बिल्कुल अच्छी नहीं लगेगी क्योंकि यह नेट का कपड़ा होता है बिल्कुल वारिक होता है तो इस तरीके से अगर नीचे से लगाएंगे तो पूरा ही जाएगा अगर हलका फुलका थोड़ा एक आज सूत ऊपर नीचे होता है तो आपका वह उपर गले निकल जाएगा इस तरीके से अब इसको हम यह देखिए यहां से फोल्ड कर लेंगे क्योंकि हम यह पर ज्यादा मार्जर नहीं छोड़ा है आदा इंज का इस तरीके से देखिए फ्रोइंड में ऐसे करके फोल्ड कर लेंगे यह देखिए इस तरीके से यह देखिए इस तरीके से आदेखिये इस तरीका से इस तरीके से सेलाई लिए अभ हम इसको सीदा करके इस तरीके से दैखिए अभ एक उपर की सेट में मसलाई लगा लिए लब की जिस पर कि हम बड़न लगाएई ने तो थोड़ा सा एक तो स्दै के लग मा nervous जाता है भी देखें इस तरीकेसे ति ये देखें अब ये धेग Cसथ और हगटा क्योंकि भी सेंटर असलाही लगाने का मतलब होता है कि आपका भाग़ेया नहीं क के लिए अगर लगाना चाहते हैं अब यह देखिए इस तरीके से हम इसको ऐसे करेंगे यह देखिए ऐसे करेंगे यह देखिए ऐसे करके यह देखिए अब इसको हम कार्ड लेंगे यह देखिए यह तरीके से और यह कट लगा लेंगे कट दियान से लगा है ताकि आपका कब्डा ना कटे'D कआखक 1 एर का अधर बिल्कुल आपकर इक्दम से कर लगाएंगे नढ़ा है ऑगर जादा अगर कट मार दिया आपने अगर सिलाई कट गई तो आपकी फिर खुल जाएगी तो अच्छान नहीं देखिए गाल एए यह मने बना लरी इस तरीके से यह ए यह ए इस तरीका से हम भी बना लिए यह है यह यह फ्टारी के से यह यह बना लिएateur करण था स्भकुइए यह यह कंडी श्टरीक दो में यह जा बॆ कि अचक्ची करें कि यह देखिए करने कि इस तरह से जोड़ दो में जो कि यह दोनों कंदी जोड़ने के बाद में अ know कि यह देखिए ICHद URL में इसको इस तरह से पक्का कर दिए अब smash दर्थ जेत के सिदिए हम लगान ये पहले निसान दे कर दो नहीं तो तो हम उठा लेंगे कि इस तरह के ऊपर तो पुरा लगाएंगे जब भी चल जाएगा इस तर्जा कर देखिए कि अज़िए एक एक दो लगा देना तो थोड़ा सा हाथ पीछे इसलिए रखने क्योंकि देखिए लगा लेंगे ना तो सिलाई थोड़ी सी अगर खिचने वाली भी होगी ना जब भी नहीं खिचेगी इस तरीके से कि यह यह लूज टैट के लिए कि इस तरीके से लगा देंगे इसे करके अब इसी तरीके से यह लगा लिए देखिए अब मैं इसको देखिए क्योंकि यह तुर्पाई वाला नहीं है तो मैं इसको चाक को पहले पूर्ड कर दूँगा इसे करके देखिए यह देखिए ऐसे करके हैं यह देखिए बिलकुल देखिए सिंपल कुर्ती है बिलकुल एक दम जैसे कि हम नैट के बनाते हैं उस तरीके से अब इसके अंदर सिरफ थोड़ा सा काम जो है मैंने एक तो बटन में करा है जो पाइपिंग लगाई है डवल उसमें बनाए है और पाइपिंग लगा के बनाए और एक मैंने इसके बाजू के अंदर जो पैंड हमने बना रहे है इसमें रेड कलर की तो इसकी पट्टियां हमने लगाई है भो भी मैं आपको किस तरीके से बनाऊंगा मैं तो आपको दिखाऊंगा क्योंकि इसमें एक देखिए सिंपल ही कप पड़े बिल्कुल ही कि ऐसे कर गे कि यह देखिए यह मैंने इस तरीके से यह चांग फोल्ड कर लिए और यह गहरा भी फोल्ड कर लिया देखिए इस तरीके से क्योंकि यह नेट का कपड़ा जो होता ना इस पर तुरपाई करेंगा तो तुरपाई खिज जाती है तो वो इस तरीके से यह देखिए ऐसे करगे अब यह जो बाजू है ना इसके बाजू के अंदर देखिए एक चीज़ है क्योंकि इसमें कपड़ा होड़ा तो मैंने यह जोड़ लगा लिए तो इस पर मैं इस तरीक है इस तरीके से रख दूँ üyसको इसको उपर ऐसे करके ताकि अब इसमें ये जोड लगा दूआ ये इस तरीके से पट्टी लगा दूआ ना तो ये जोड छुप जाएगा इससे बाजू की लंबाई भी बढ़ जाएगी और देखिए डियाइनिंग भी हो जाएगी थोड़ी सी तो इससे खुबसूरती भी आ जाएगी औ और हमारा कंट्रास भी थोड़ा सा ऐसा हो जाएगा जैसा कि हमें चाहिए ये देखिए इस तरीके से ऐसे करके पहले हम जोड पे ही लगा लेंगे क्योंकि हमें इसमें चार बो लगाने इस तरीके से अब ये चार लगाएंगे इस तरीके से देखिए ये देखिए ऐसे करके ये मैंने जोड पे ये इसलिए लगा दी अब ये जोड पे लगए अब जोड एक्दम बिल्कु खतम हो गया यहां से ठीक है अब देखिए उल्टी तरफ कर से मैं इस तरीके से ये रखूंगा इसक को ऐसे कर गया और यह देखिए आसे कर गया कि यह देखिए स्वाइशे प्राइड लेंगे कि यह देखिए अगर आप तीन बादी लगाना है छाथे तो तीन लगा लगाने मैं इसमें चार लगाऊगा इस तरीकłęसे एह किया ने कि यह देखिए इंच्रेयर ने हैbn यह देखिए इस तरीक़े से इस तरीक़ां इसको नेकलाओ इसके क्योंकि नैट की बाजु है तो यह डालेंगे तो थोड़ा सा यह जोड लगाया आमने तो यह अच्छा सा जब पहनेंगे ना तो अच्छी तरीके से आपको हाथ में भी थोड़ा भरा भरा लगेगा कि यह देखे इस तरीके से कि यह कि यह देखे हैं यह तीन लग गए और यह जो चोथी बट्टी है यह देखे इसको इस तरीके से कि ऐसे करके रखेंगे कि यह देखे मैं एक बाजू में पूरी पट्टी आपको लगा के दिखा रहा हूँ दूसरी में मैं इसी तरीके से लगा लूँआ कि यह देखे इस तरीके से यह देखे इस तरीके से चारो पट्टी मैंने लगा लिए आप एक आग पट्टी और बढ़ा भी सकते हैं या तीन भी लगा सकते हैं भी सकते हैं वाजू मैंने इसके लगाई है क्योंकि यह जोड़ देखे यह दूनों बजू मैंने यह बना ली देखे वाजू अच्छी लग रही है लगने के बाद में पट्टी अब यह देखिए इसको बाजू को हम इस तरीके से यह चड़ा लेगें यह देखिए ऐसे करके क्योंकि यह वाइट कलर है तो इसमें हम इंटरलोग कर देंगे वाइट कलर का तो इसको फोल्ड नहीं करेंगे नहीं तो अगर बाई चांस अगर आप और कोई कलर बनाते हैं तो यह जो आर्मोन की जब यह चड़ाते हैं बाजू तो इसको शिलाई को पका कर देंगे आप ताकि पका कर देंगे ना तो उससे यह है कि इंटरलोग नजन नहीं आएगा अब इसमें वाइट है तो वाइट से हम इंटरलोग कर देंगे तो कोई ऐसी दिक्कत नहीं है देखिए इस तरीके से इसको ऐसे करके देखिए, बाजू चड़ाएंगे, ये देखिए ऐसे, ये देखिए ऐसे करके, अब ये देखिए, ये इसी तरीके से मैं, ये देखिए ऐसे करके, ये दूसरी वाली बाजू की मैं इसी तरीके से चड़ा लूँआ, ये देखिए, ये इस बाजू मैंने चड़ा ल सकते हैं या पाइपिंग वाले नहीं लगा के रेड कलर ही लगा सकते हैं तो वीडियो आपको कैसी लगी लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना बुलें थैंक्यू फॉर वॉचिंग